साल 2017 के मार्च महीने में SFI का अखिल भारतियस्तर का उत्री मोर्चे चंडिगर में अपनी मांगों को लेकर विशाल परदशन करेगा और केंद सरकार के खिलाब मोर्चा खोलेगा इस परदशन में उत्री मोर्चे के चार राज्यों से हजारों की संख्या में लोग भाग लेंगे ये जानकारी SFI के हिमाचर परदेश के राज्य ध्यक्ष विवेक राणा ने बताया कि इसमें हिमाचर परदेश से 500 लोगों का टारगेट रखा गया है SFI के इंदर सरकार से मांग करेगी कि चंडिगर में बने नए एरपोर्ट का नाम शहीद भगत सिंग के नाम के साथ चोड़ा चाहे देश की आजादी में अपने प्राणों का बलिदान देने वाले लोगों को शहीद का दरजा दिया चाहे ताकि लंबे समय तक उन्हें और प्रदेश के लिए अतुली ने उनके बरिदान की गाता को याद रखा जा सके। SFI ने शहीद भगत सिंग, सुकदेब और राजगुरू की जीवनियों को विद्यार्थियों के पाठेक्रम में पढ़ाने की भी मांग सरकार से की है। इन सभी मांगों को लेकर SFI उतरी मोर् और फिर मार्च में चंडीगर्ड में एक विशाल प्रदर्शन करेगी। उन्होंने बताए कि इस अभ्यान के लिए SFI ने कमर कसली है और प्रदेश में जल्दी इसके लिए कारे शुरू कर दिया जाएगा। स्थेटों के अंदर एक कैंपेन लॉंच करेगी। उस कैंपेन के तहत हमारी दिमांड रहेगी पूर सैंटर की गवर्मेंट से की जो से हमारा चंडीगर्ड एरपोर्ट है। उसका नाम जो है सहीद आजब भगसिंग के नाफ से जोड़ा जाए इसके साथ साथ। आज की ड जीबनियां जो है वो हमें हमारे जो मारा स्लेबस है उस स्लेबस के अंदर पढ़ाया जाए इन तमाम मुद्धों को लेकर जो हम एक पूरा नॉर्थ चौन का जो है कैंपेन इसके अंदर छेड़ेंगे और उसके अंदर हम चंडीगर्ड के अंदर एक बड़ा करेंगे फिर रिपूर्ट की चैनल